हेलो Friends, आपका मेरे चैनल Shilpa's Kitchen and Recipes में स्वागत है। आज हम बनाएंगे मसालेदार आलू बीन्स की सूखी सब्जी, जिसे आप रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं और लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बनाना बिल्कुल आसान है। आइए फिर शुरू करते हैं। Aloo beans ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम बीन्स लिया है और दो मीडियम साइज़ का आलू लिया है। सब्जी बनाने के लिए हमें एकदम ताज़े और कच्चे वाले बीन्स लेना है। इससे सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है और इसमें एक अलग ही मिठास होता है जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। सबसे पहले आलू को मैंने इस तरीके से मीडियम साइज़ के क्यूब्स में कट कर लिया है और बीन्स को बारीक कट कर लिया है। बीन्स को आप अपने हिसाब से थोड़ा सा बड़ा भी कट कर सकते हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल लेंगे। तेल आप कोई भी ले सकते हैं, पर सब्जी जो है सरसों के तेल में ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, इसलिए मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद इसमें हम एक छोटा चम्मच पाँच फोरन ऐड करेंगे, चुटकी भर हींग। पाँच फोरन अच्छे से चटक गया है तो अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए चलाते हुए फ्राई कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और प्याज को चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पे हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज का कलर जो है वो हल्का सा चेंज हो गया है तो अब हम इसमें कटे हुए आलू ऐड करेंगे। अब आलू को प्याज के साथ बीच-बीच में चलाते हुए थोड़ी देर के लिए शैलो फ्राई कर लेंगे। आलू को मैंने थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं प्याज का कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन हो गया है। इससे ज़्यादा इसे हम नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो प्याज जो है वो जल जाएगा। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और साथ ही कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच देगी मिर्च ऐड करेंगे। सूखे मसाले को चलाते हुए सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे हम लो पे रखेंगे। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और टमाटर को भी सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
कढ़ाई को बस दो मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि टमाटर जो है थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ। दो मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हटाएँगे और सारी चीज़ों को एक बार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब आलू जो है फिफ्टी परसेंट तक पक चुका है तो अब हम इसमें कटे हुए बीन्स ऐड करेंगे और बीन्स को भी सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई को वापस से कवर करेंगे और सब्जी को लो टू मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। कढ़ाई का ढक्कन हटाकर सब्जी को हम बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे ताकि सब्जी जले नहीं और इवनली पके। अब हम इसमें एक से दो चम्मच पानी ऐड करेंगे ताकि सब्जी जो है अच्छे से और जल्दी पक जाए। अब कढ़ाई को कवर कर देंगे और सब्जी को हम तब तक पकने देंगे जब तक कि सारी चीज़ें अच्छे से पक ना जाएं। सब्जी को पकते हुए छः से सात मिनट हो गया है तो अब हम कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और सब्जी को एक बार चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से पक चुका है। तो अब हम सबसे लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला और बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया के पत्ते डाल देंगे और अब बस इसे सब्जी में चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमारा बहुत ही स्वादिष्ट मसालेदार आलू बीन्स की सूखी सब्जी बनकर तैयार है। आप aloo beans ki sabji एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और अगर आपको मेरी आज की ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।